आपके ऊपर आरोप लगाया कि जम्मू की दलाली आप खा रहे हैं, आपने जम्मू के दलाल यहाँ पे बिठा के रखे हैं। 370 टूटने के बाद क्या आपका यही मकसद था कि जम्मू में अपने दलालों को बिठाना और उनसे भारी रकम लेनी? हम पूछना चाहते हैं आपके चैनलों के माध्यम से डॉक्टर Jitendra Singh को कि जम्मू की दलाली कौन कौन पीएमओ में बैठकर खा रहा है, कौन कौन सा मंत्री खा रहा है, क्या होम मिनिस्टर तक भी ये दलाली के, जम्मू की दलाली के पैसे जा रहे हैं, जिस प्रकार आपके एमएलसी ने बताया। शर्म आनी चाहिए भाजपा के लीडर्स को, जो अपने आप को डोगरा लीडर्स कहते हैं और जम्मू का लीडर कहते हैं। आज एक्सपोज हो चुके हैं। आज भारतीय जनता पार्टी नंगी हो चुकी है, एक्सपोज हो चुकी है। आज करप्शन का अड्डा जो कांग्रेस पार्टी हमेशा कहती आई थी, आज आप ही के एमएलसी ने बताया कि भारतीय जनता पार्टी करप्शन की पार्टी बन चुकी है। क्या इसलिए लोगों ने आपको निस्वार्थ वोट किया? 84 डेज बीएसएफ सीआईएसएफ के बच्चों ने आपसे डिमांड की, आपके घर के बाहर खड़े होकर, जहां आपकी आलीशान कोठी बन रही है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय के बाहर, लेकिन आपका एक भी कार्यकर्ता, एक भी सीनियर लीडर उन बच्चों को पूछने के लिए नहीं आया। एक्साइज पॉलिसी आपने जम्मू के अंदर लाई, उन तमाम बच्चों को बेरोजगार कर दिया जो पिछले 20 सालों में उन दुकानों में काम कर रहे थे। आज क्रशर वाले अपने बच्चों की दुहाई दे रहे हैं, आपको खून के आंसू पी रहे हैं, सिर्फ डॉक्टर Jitendra Singh जी आपकी बदौलत। क्या कसूर था जम्मू के लोगों का कि आपको निस्वार्थ वोट किया और आप ऊपर से लेके नीचे तक आपने जम्मू में दलाल बिठा के रखे हैं। आप ही की पार्टी के वरिष्ठ नेता ने यह बात साबित कर दी है। इसलिए कांग्रेस पार्टी, मेरे साथ अनिल कोहली जी, अश्विनी हांडा जी, नागेश्वर जी, वरुण जी, सभी हमारे सीनियर अधिकारीगण डॉक्टर Jitendra Singh का रिजाइन मांगते हैं फौरी तौर पे, और जितने भी आरोप भ्रष्टाचार के इन लोगों के ऊपर लगे हैं, हम चाहते हैं कि उसकी निष्पक्ष जांच हो, सीबीआई की जांच हो, और अभी तक जिस जिस अधिकारी का विक्रम रंधावा जी ने नाम लिया, उनके घर पे सीबीआई का रेड पड़ना चाहिए था। जब जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में भी हमने देखा कि ढाई सालों में चार चार जो हमारे कमिश्नर ट्रांसफर हो गए, आपने सोची समझी साजिश के तहत 370 तोड़ा। 370 तोड़ने के बाद जम्मू के हर कोने में जहां से आपको पैसा आ सकता था, वहां आपने अपने दलाल बिठाए। आपके वरिष्ठ नेता ने यह बात साबित कर दी और उसी से साबित होता है कि डॉक्टर Jitendra Singh जी भ्रष्टाचार में पूरी तरह से लिप्त हैं और हम उनका रिजाइन मांगते हैं।
गौरव जी,
तो ये मैं मानता हूं एक जिम्मेवार कॉरपोरेटर होने के नाते और पार्टी के वर्कर होने के नाते कि इस प्रकार की जो भाषा है वो मीडिया के आगे नहीं रखनी चाहिए।
पार्टी के अंदर जितने भी मतभेद हों, लेकिन कम से कम हमें अपने, अपनी जीवा के ऊपर जो है वो थोड़ा सा विराम रखना चाहिए और हमें पता होना चाहिए कि हम मीडिया बंधुओं के आगे बैठे हैं और ये कहाँ कहाँ तक बात जाएगी। तो ठीक है, शोकॉज नोटिस का जवाब वो देंगे, उनकी पार्टी का अपना अंदरूनी मामला है, तो उसमें हम कुछ नहीं कह सकते। दूसरा एक इंटरव्यू देखिए, मुझे नहीं लगता कि अब इतना बड़ा आरोप लगाने के बाद आपके सुर नरम होने चाहिए। या तो आप आरोप नहीं लगाते, या तो आपको पहले ही अपनी हाई कमांड से बात करनी चाहिए थी कि हम ऐसी इस प्रकार के आरोप लगाने जा रहे हैं। बाकी उनका इंटरनल मामला है, लेकिन जो जम्मू के लोगों को और हम लोगों को जो समझ आया कि जब पानी सर से ऊपर से निकलता है तो इसी प्रकार गुस्सा फूटता है। आज भारतीय जनता पार्टी एक्सपोज हो चुकी है कि किस तरीके से वो गरीब जनता का पैसा जो है पीएमओ तक पहुंचा रहे हैं और साफ देखने को मिलता है। हमें यकीन है कि Dr. Jitendra Singh जी की दोबारा पीएमओ में बैठे हुए तमाम अधिकारीगण जम्मू शहर का पैसा खा रहे हैं। ये दबाव की पॉलिटिक्स भारतीय जनता पार्टी ने 2014 से ही करनी शुरू कर दी थी। जो इनके खिलाफ बोलता था उसको अंदर कर देते थे, कभी ईडी पीछे लगा देते थे, तो कभी कोई इनकम टैक्स पीछे लगा देते थे, कभी सीबीआई पीछे लगा देते हैं। तो जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ 370 के खिलाफ भी बोलता था, तब भी आपने देखा कि उसको कैसे हाउस अरेस्ट की मुहिम जो यहाँ पे शुरू कर दी गई। तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो भी बोलता है, मैं समझूंगा कि विक्रम रंधावा जी ने बड़ा ही सराहनीय काम किया, बड़ा बहादुरी का काम किया कि अपनी ही पार्टी के खिलाफ जब अपने ऊपर आई तो उन्होंने अपनी पार्टी के उस सीनियर लीडर को एक्सपोज किया जो जम्मू के यहाँ बैठकर दलाली खा रहे हैं।